राधे कृष्ण दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही गुरुजी का बताया हुआ भागवत कथा में गुरुजी ने बताया एक बहुत ही खास उपाय, तो वो आपको बताने वाली हूँ। और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अनिरुद्ध गुरुजी जो है अपनी भागवत कथा में बहुत ही कम उपाय बताते हैं, लेकिन जो भी बताते हैं वो उपाय बहुत ही ज़्यादा खास होते हैं, क्योंकि गुरुजी उन उपाय को पहले कर चुके होते हैं, तभी जाके अपनी भागवत कथा में बताते हैं कि इन उपाय को करो तो आपका ये लाभ होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको वही उपाय बताने वाली हूँ, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मैं आपको बताती हूँ, गुरुजी अपनी भागवत कथा में हमेशा बताते हैं, अगर आपको अपनी कोई भी मनोकामना पूरी करनी है या आपको आपके जो आप चाहते हो कि आप एक अच्छे मार्ग पे चलो और आपका जो काम है वो सफल होता चला जाए, तो आपको पूरे दिन राधा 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 नाम का जप करना है। जब भी आपको टाइम मिले, जब भी आप चाहे, तभी राधा नाम का जाप कर सकते हैं। अगर आप खाली टाइम में भी राधा नाम का जाप करो या आप कुछ काम करते हुए भी राधा राधा नाम का जाप करो, तो कुछ दिनों में आपको पता चलने लगेगा कि राधा नाम लेने से आपको क्या ही लाभ हुआ है। तो आपको राधा नाम से इतना ज़्यादा लाभ होने वाला है। अगर आप राधा नाम लेते हो तो कृष्ण जी प्रसन्न होके, जैसे राधा जी प्रसन्न होके आप पे आशीर्वाद बनाए रखती हैं, तो कृष्ण जी खुद ब खुद चले आते हैं आपके घर। और अगर आप लड्डू गोपाल रखते हो, उनकी सेवा करते हो, तो आपको राधा नाम का जाप ज़रूर करना चाहिए, जिससे आपके जो लड्डू गोपाल जी हैं वो भी प्रसन्न रहेंगे और राधा नाम लेने से आपका भी कल्याण होता रहेगा। तो इसीलिए जब भी दिन में टाइम मिले, काम कर रहे हो, काम करते हुए भी राधा राधा नाम का जाप करो, आपकी जो भी मनोकामना है वो भी पूरी होगी और साथ ही साथ आपका काम बनता चला जाएगा और आपको बहुत ही ज़्यादा शांति भी मिलेगी राधा नाम से। तो राधा नाम का जाप आपको ज़रूर करना है। और अगर आप राधा जी के, राधा कृष्ण जी के भक्त हो तो कमेंट्स में राधे कृष्ण ज़रूर लिख के जाना।